गाइस मेरे पास iPhone 6s जो कि 2015 में लॉन्च हुआ था, इस फोन को आठ साल होने वाले हैं। सो चलिए इसे कंपेयर करते हैं लेटेस्ट iPhone 14 Pro Max के साथ। सो यहाँ पे हम करने वाले हैं दोनों फोन्स को restart at the same time. Okay so guys can you believe iPhone 6s पहले बूट हो गया है एंड यहाँ पे डिफरेंस अच्छा खासा है। सो यहाँ से पता चलता है पुराने iPhone की स्पीड भी लॉन्ग टर्म में अच्छी खासी रहती है। एंड आप लोग कौन सा iPhone यूज कर रहे हो कमेंट सेक्शन में जरूर बताना।